दोस्तों very good morning to all of you. मैं saurabh Gupta आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस शानदार वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमारा जो पहला प्रश्न बना है वो क्या बना है वो समझते हैं। क्वेश्चन बना है कि एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय पत्रकार महासंघ, यानी कि इंटरनेशनल जर्नलिस्ट फेडरेशन। पत्रकारों को लेकर ये एक इंटरनेशनल लेवल पर एक ऑर्गेनाइजेशन है। उस ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार पत्रकारिता के अभ्यास के लिए दुनिया का सबसे खतरनाक देश कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा इराक। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि पत्रकारिता के लिए दुनिया का सबसे खतरनाक देश बना है इराक। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसके पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि जिस देश में पत्रकारों को मारा जाए, उनको फ्री जर्नलिज्म के लिए रोका जाए, उनकी हत्या कर दी जाए, उनको बंधक बना लिया जाए, उनको जेल में डाल दिया जाए, ऐसी घटनाएँ जिस देश में ज़्यादा होती है उसको इसमें पहले स्थान पर रखा जाता है। अब इसमें देखो ये दिखा है कि ये जो रिपोर्ट है जिसमें पत्रकारों की ऐसी दशा के बारे में बताया गया है, उस रिपोर्ट का नाम है white paper on global journalism. ठीक है, लिखा है 138 journalist killed in Pakistan since 1990। तो ये भी अपने आप में क्वेश्चन बन सकता है कि कौन से देश में 1990 से लेकर अब तक 138 जर्नलिस्ट को मारा गया है, तो ये हो गया पाकिस्तान। 116 इन इंडिया, भारत के 116 पत्रकारों को मारा गया है। इराक देश जो है ये listed as most dangerous countries for the journalism. Journalism की प्रैक्टिस करने के लिए इराक दुनिया का सबसे खतरनाक देश बनकर सामने आया है। अब इसमें देखो ये जो रिपोर्ट है इसको हाल ही में किसके द्वारा, आईसीजे, आईसीजे के द्वारा white paper on global journalism, उसके इस रिपोर्ट में इसको जारी किया गया है। और ये जो डेटा है ये भी मैं आपके साथ में शेयर कर चुका हूँ। आगे चलते हैं। इस लिस्ट में अगर दुनिया के तीन देशों की बात करी जाए तो पहले स्थान पर है इराक, जहां पर सबसे ज़्यादा रिस्की है पत्रकारों के लिए। उसके बाद में आता है मैक्सिको और तीसरे स्थान पर आता है फिलीपींस। तो ये तीन देशों के नाम आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। दोस्तों RRB NTPC बिल्कुल सर पर आ चुका है, बिल्कुल किसी भी वक्त उसकी तैयारी आपकी फाइनल होनी चाहिए। मॉक टेस्ट उसके लिए लगाते रहना। फ्री ऑफ कॉस्ट एक मॉक टेस्ट मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से कर लेना। और Current Affairs की अगर आप PDF लेना चाहते हैं जनवरी से नवंबर तक की, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, वहाँ से आकर ले, ले सकते हैं।
उसके बाद में दोस्तों अगला प्रश्न बनेगा कि हाल ही में global house price index Q three यानी कि तीसरे क्वार्टर में 2020 में भारत की रैंक क्या आई है? तो ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स में के तीसरे क्वार्टर में भारत की रैंक आई है 54 ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाउस के प्राइस को लेकर एक इंडेक्स जारी किया जाता है। तो इस इंडेक्स में याद रखना कि जो क्वार्टर थ्री है, तीसरे क्वार्टर के जो डेटा पब्लिश हुए हैं, उसके अनुसार भारत की रैंक इसमें आई है 54 चौवन इसमें भारत की रैंक है, इसको आप लोग याद रखेंगे। अब इसकी एक लिस्ट हम लोग देखेंगे तो इस लिस्ट में हम लोग देखेंगे कि क्वार्टर थ्री के जो रिजल्ट्स हैं, उसमें भारत की रैंक आप देख सकते हो 54 और भारत की जो रैंक है इसमें 2.4 परसेंट की गिरावट आई है। इस लिस्ट में पहले स्थान पर देश आता है, वो है टर्की, दूसरे पर आता है न्यूजीलैंड और तीसरे पर आता है लग्जमबर्ग। ये टॉप के तीन देश हैं और भारत की इसमें रैंक आती है 54 इसको आप लोग याद रखेंगे। अच्छा एक चीज़ अगर आपसे पूछी जाए इस रिपोर्ट को जारी कौन करता है, तो इस रिपोर्ट को नाइट फ्रैंक रिसर्च के द्वारा जारी किया जाता है। तो इस रिपोर्ट को नाइट फ्रैंक के द्वारा जारी किया जाता है। इस लिस्ट में पहला स्थान मिला है तुर्की देश को, यह भी आपको याद रखना है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद में दोस्तों अगला प्रश्न बनेगा कि international universal health extension day प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? हिंदी में इसको बोलेंगे अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य विस्तार दिवस। ये हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल इलेवेंथ ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर को। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हर साल 12 दिसंबर को ये दिवस मनाया जाता है। अगर हम लोग वर्ष 2020 के इस दिवस के विषय के बारे में बात करें तो इसका विषय हो जाएगा health for all protect everyone. Health for all protect everyone, ये इसका थीम हो जाएगा। किसका थीम हो जाएगा? ये थीम हो जाएगा international universal health extension day का। दोस्तों जब भी हम लोग पैसा ट्रांसफ़र करते हैं तो बैंक हमें तीन सुविधाएं देता है। एक का नाम है R T G S, real time gross settlement. एक आता है आपका I M P S, I M P S, और एक और होता है आपका आ, इसका नाम मुझे अभी एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है, शायद उसको एन ई एफ टी के नाम से जानते हैं। तो इसमें से हम लोग जो रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट होता है आर टी जी एस, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। आर बी आई की घोषणा के अनुसार अब कब से आर टी जी एस की सुविधाएं चौबीस इंटू सेवन उपलब्ध होंगी, यानी कि 24 घंटे और हर एक दिन उपलब्ध होगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आरबीआई के अनुसार 14 दिसंबर 2020 के बाद से 24 घंटे आप लोग आरटीजीएस का लाभ उठा सकेंगे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आरटीजीएस का full form real time gross settlement आपको पता होना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों क्वेश्चन बना है कि घास की एक नई प्रजाति जिसका नाम है भारतीय मुरैन घास, इंडियन मुरैन ग्रासेस, कहाँ पर खोजी गई हैं? आंसर हो जाएगा हाल ही में घास की एक नई प्रजाति को वेस्टर्न घाट्स पर खोजा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिस घास का नाम है भारतीय मुरैन घास। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस घास को आप लोग यहाँ पर देख भी सकते हो। क्वेश्चन बनेगा, किस देश के डॉक्टर कैरोलिना अरूजो को वर्ष 2020 का रामानुजन पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो ये जो रामानुजन पुरस्कार है, नाम से भारतीय पुरस्कार लग रहा है, लेकिन ये दिया गया है ब्राज़ील देश के एक मैथमेटिशियन जिसका नाम है doctor Carolina Araujo. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये पहली बार हो रहा है कि इस पुरस्कार को किसी गैर भारतीय को प्रदान किया गया है। तो वर्ष 2020 का जो रामानुजन पुरस्कार है ये डॉक्टर कैरोलिन अरूजो को प्रदान किया गया है। इसमें आप देख सकते हैं रामानुजन कौन थे? रामानुजन एक भारतीय गणितज्ञ हुआ करते थे। उनके नाम पर ही रामानुजन प्राइज 2020 जो है ये कैरोलिन अरूजो को दिया गया है। लिखा है Ramanujan prize for young mathematicians 2020 awarded to doctor Carolina Araujo from Brazil for outstanding work in algebraic geometry. तो एल्जेब्रिक ज्योमेट्री में अच्छा काम करने के लिए डॉक्टर कैरोलिना अराउजो को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है भारत का इस अवार्ड से। इसके बाद में अगला क्वेश्चन बनेगा कि दिसंबर 2020 में इंडिविजुअल रेसलिंग वर्ल्ड कप 2020 किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो आंसर हो जाएगा सर्बिया। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में हाल ही में सर्बिया देश में दिसंबर 2020 में सर्बिया देश में इंडिविजुअल रेसलिंग वर्ल्ड कप 2020 जो है इसको आयोजित किया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो खेल है ये सर्बिया के बेलग्रेड में आयोजित किया जाएगा, तो ये भी आपको याद रखना है। आगे चलते हैं, सर्बिया की जो कैपिटल है वो है बेलग्रेड, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन बनेगा कि वर्ष 2020 का संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार 2020 किस संस्था को प्रदान किया गया है? तो आंसर हो जाएगा एक इंडियन ऑर्गेनाइजेशन है हेल्प एज इंडिया। पहली बार ऐसा हो रहा है कि यूनाइटेड नेशन के इस पुरस्कार से किसी भारतीय संस्था को सम्मानित किया जा रहा है। तो वर्ष 2020 का जो you UN population award है, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार है, ये हेल्प एज इंडिया नाम के एक ऑर्गेनाइजेशन को प्रोवाइड किया जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप लोग देखेंगे ये एक संस्था है Help Age India presented with UN population award 2020 के लिए प्रदान किया गया है। इसका फोटो भी यहाँ पर देख सकते हैं। ये जो ऑर्गेनाइजेशन है हेल्प एज इंडिया, ये एक भारतीय एनजीओ है, ठीक है। इसको ये जो पुरस्कार है ये इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी के तहत दिया गया है, किसी भी संस्था को मिलने वाला पुरस्कार है। और ये जो संस्था है हेल्प एज इंडिया, ये बुजुर्ग यानी कि बुजुर्ग लोगों और जो वांछित लोग होते हैं उनके लिए काम करने का काम करती है। और अगर हम लोग इस पुरस्कार के बारे में बात करी जाए तो 1981 से यूनाइटेड नेशन महासभा के द्वारा इस पुरस्कार की स्थापना करी गई थी। और ये जो पुरस्कार है ये जनसंख्या और प्रजनन स्वास्थ्य के मुद्दों पर काम करती है और ऐसे ऑर्गेनाइजेशन को दी जाती है जो पॉपुलेशन और प्रजनन के क्षेत्र में काम करने वाले ऑर्गेनाइजेशन है, उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। इसके बाद में क्वेश्चन है social entrepreneur of the year award 2020 यानी कि सामाजिक उद्यमी पुरस्कार जो है किसे प्रदान किया गया है? आंसर यहाँ पर हो जाएगा कि Ashraf Patel, option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में अशरफ पटेल को social entrepreneur of the year award से सम्मानित किया गया है। वर्ष 2020 का जो ये पुरस्कार है ये अशरफ पटेल को प्रोवाइड किया गया है। इसका एक फोटो भी देख सकते हैं, लिखो यहाँ पर लिखा भी है Ashraf Patel named social entrepreneur of the year. इनका फोटो भी देख सकते हैं। अशरफ पटेल को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इस बार ये जो अवार्ड दिया गया है यह उसका ग्यारहवां संस्करण था। और ये जो अशरफ पटेल है ये दो संस्थाओं को चलाती हैं, एक का नाम है प्रवाह और दूसरा का नाम है कम्युनिटी कम्युनिटी। इन दो संस्थाओं को ये चलाती हैं, इसकी संस्थापक भी हैं जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब जल्दी से आज के जितने भी क्वेश्चन है उसका रिवीजन कर लेते हैं। International universal health extension day 12 दिसंबर को मनाया जाता है। इसके बाद में है आरबीआई ने 24 घंटे आरटीजीएस की सुविधा 14 दिसंबर 2020 से शुरू कर दी है। Global price house price index Q3 2020 जो है उसमें भारत की रैंक आई है 54।
उसके बाद में है कि जो भारतीय मुरैन घास है वो कहाँ पर खोजी गई है? वेस्टर्न घाट्स पर खोजी गई है। इसके बाद में है किस देश के डॉक्टर कैरोलिना अरुजो को वर्ष 2020 का रामानुजन पुरस्कार दिया गया है? तो ब्राज़ील इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर है इंडिविजुअल रेसलिंग वर्ल्ड कप 2020 किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो सर्बिया में आयोजित किया जाएगा। फिर है कि यूएन पॉपुलेशन अवार्ड 2020 हेल्प एज इंडिया को प्रदान किया गया है। फिर उसके बाद में social entrepreneur of the year award Ashraf Patel को प्रदान किया गया है। इंटरनेशनल जर्नलिस्ट फेडरेशन के अनुसार पत्रकारिता के लिए दुनिया का सबसे खतरनाक देश कौन सा है? तो इराक इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चंस आपके रिवीजन करवा दिए हैं। दोस्तों, आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है कि वर्ष 2020 का जो FICCI male sports person of the year award है, उससे किसे सम्मानित किया गया है? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। Thank you for watching this awesome video.